नमस्कार साथियों नवरात्री का त्योहार चल रहा है पावन सप्ता है और रामलीला का भी मौसम चल रहा है यहीं से कुछ दूर रामलीला मैदान है आज से दस साल पहले रामलीला मैदान में भाती-भाती के ठग इखटे हुए मंच पर और पूरे देश को नौटंकी करके अपने जाल में फसाया मीडिया 24 घंटे उसको कवरेज देता रहा नेशन वित अन्ना मुझे याद है हेडलाइन्स बड़ी-बड़ी फ्लैश होता था जैसे कि एक बहुत बड़ा एक जन अंदोलन बन गया आजादी का अंदोलन बन गया और उसका आधार क्या बनाया था उसका आधार बनाया था सी एजी रिपोर्ट्स को तथा कथित टूजी कोल वो तमाम आरोप पिछले दस साल में साबित हुआ कि बेबुनियाद थे लेकिन उस रामलीला मैदान में जो भाती-भाती के ठाग इखटे हुए थे कुछ उसमें से ठाग नहीं भी थे जो आज पच्चताते हैं कि वो रामलीला मैदान में क्यों गए थे उस वक्त उन सबका मकसद एक था उनका मकसद था कि किसी न किसी तरह से डॉक्टर मनमोहन सिंग की साफ छवी को के उपर कीचड़ उचालना यूपिय की सरकार को बदनाम करना और विनोध राय नाम का जो सबसे बड़ा ठग जिसको मैं कहता हूँ उसके द्वारा लिखी गई रिपोर्ट्स को आधार बनाके ये पूरी नोटंकी हुई अब आजाईए आप 2023 में अक्टूबर 2023 में ये वही C.A.G. बड़ी मुश्किल से कोई रिपोर्ट्स निकाल पाते हैं जो 2015 में पचपन रिपोर्ट्स निकली थी 2020 में 14 रिपोर्ट्स निकली देखे क्या हालत हो रही है C.A.G. 2023 में कुछ ऐसी चौका देने वाली रिपोर्ट्स सामने आई भारत माला प्रोजेक्ट आयूश्मान योजना का जो प्रोजेक्ट था उनके घपले सामने आए और हमने सोचा कि मीडिया भी दस साल जो हुआ वो हुआ आखिरी के छे महीने जैसे होता है ना कि बारवीं के एक्जाम में आखिरी महीने पढ़ते हैं रात रात भर बैठ कर तो हमने सोचा आखिरी के छे महीने 24 घंटे मीडिया चलाएगा C.A.G. ने जो कहा उस पर खेर वो नहीं हुआ उसके बाद लगा कि शायद रामलीला मैदान में इस बार कुछ नया होगा लोग इखटे होंगे कोई तो गांधी टोपी पहन के फरजी गांधी बन कर सामने आएगा कुछ नहीं हुआ ऐसी रिपोर्ट कि आयुष्मान भारत योजना में लाखों लाभारती एक ही फोन नंबर से जुड़े हुए जैसे वो मिस्ट कॉल नंबर होता है न भारती जनता पार्टी का वैसे एक नंबर में 200 लोग किसी परिवार में 200 लोग एक नंबर से जुड़े हुए 43,000 करोड रुपे उन नंबरों पे लुटा दिया गया यह सी एजी रिपोर्ट बोलती है मैं नहीं बोल रहा हुए अब आईए आप भारत माला प्रोजेक्ट में भारत माला प्रोजेक्ट में एक रुपे का जो सड़क का काम होता है वो 14 रुपे में हुआ आप आखड़ा देखिए एक रुपे का काम 14 रुपे में हो रहा है और एक किलोमीटर की सड़क को चार अलग अलग तरीके से नाप के चार किलोमीटर बताया जा रहा है आप धान्दली भी देखिए कितनी बेशर्मी से की जा रही इसी येजी रिपोर्ट ने अपना काम बमुश्किल से कुछ किया और सब छोड़िये सड़क छोड़ दीजिये आईश्मान भारत योजना भी छोड़ दीजिये भगवान राम के नाम पर वोट लेने वालों ने क्या किया कि भगवान राम के घर को नी छोड़ा अयोध्या विकास परियोजना में ठेकेदारों के साथ मिलकर करोड़ों रुपे का फरजी वड़ा करते हैं कि मैं एक एक करके आपको बता रहा हूं कि क्या सिये जी रिपोर्ट्स में आया था उड़ान बड़ी बड़ी स्कीम जिनका नाम ले लेकर प्रधान मंत्री जी पूरे दिन प्रचार करते हैं उड़ान रेलवे खादी ग्रामोद्योग ग्रामीन विकास कहीं नहीं छोड़ा खाऊंगा भी खिलाऊंगा भी अगर बता दोगे तो आपको चुब भी कराऊंगा अब क्या किया सीएजी के साथ मैं वो आपको बताता हूँ तीन अधिकारी कुछ दिनों के भीतर ये रिपोर्ट के सामने आते ही कुछ दिनों के भीतर तीनों अधिकारियों को ट्रांसफर कर दिया गया अतुराव सिनहा अब ये अतुराव सिनहा जी भारत माला परियोजना चरण एक उसमें उन्होंने सिएजी रिपोर्ट के ये प्रभारी थे जिसमें मैंने आपको बताया एक रुपे की चीज चौदार रुपे में कर दी अब सिनहा साहब को तुरंथ हटा कर तिरुवनंथ पर्म भेज दिया दिल्ली से जाएए आराम कीजिए बहुत काम कर लिया आपने नंबर दो दत्प्रसाद सूरिकांत शिरसाथ यह आयुश्मान भारत जो जन आरोग ये योजना प्रधान मंत्री जिने जिसके बारे में बड़ा धिंडोरा पीटा उसके ये प्रभारी थे और ये प्रभारी से इनों ने भृष्टाचार को उजागर कर दिया प्रधान मंत्री की प्रिये योजना के ब्रषटाचार के इनको भेज़ दिया लीगल वह जहीं आप महां देखिए बहुत हो गया कुछ दिनों में C.A.G. रिपोर्ट आने के बाद न आप कुछ बोले न रामलीला मैदान से कोई आवाजें आई न गांधी टोपियां पहनी गई मोदी जी ने जो करना था कर दिया अशोक सिना ये तीसरे अधिकारी है आयुष्मान भारत जन आरोगी योजना के इन्होंने ओडिट शुरू किया था ओरिजनली इन्होंने शुरुवात की उस ओडिट की इन्हें कहां भेज दिया राजभाशा में महानिदेशक राजभाशा कि अब आप हिंदी पढ़िए जाइए ये हालत प्रधान मंत्री जी ने कि सीए जी की की अब जो सबसे चौकाने वाला मामला है वो मैं आपको बताता हूं सबसे चौकाने वाली बात ये है तबादला तो किया ही अब एक मेल चली गई इमेल चली गई बंबई प्रधान महा लेखागार के कार्याले में कि साब एक मेल आई है तमाम ओडिट फील्ड रिपोर्ट रोक दिया जाए ये री वो मेल गला घोटना इसको कहते हैं इसे कहते हैं कैसे किसी संस्था का गला घोटना कि आवाज नहीं निकले ये सिये जी की हालत की है इनों हमारे सवाल है प्रधान मंत्री से आपके नारे तो हमने बहुत सुन लिये ये जमीनी काम सारा फील्ड वर्क बंद करने का आदेश किसके निर्देश पर दिया गया तो मुर्मू जी की जो हालत आपने कर रखी है हो हमें मालूम है जमु कश्मीर के राज़पाल में मुर्मुजी मतलब ये वाले मुर्मुजी वो वाले नहीं जमु कश्मीर के उप राज़पाल थे जब उन्होंने मांग की कि तुरंट सुनाव होने ची उन्हें हटा दिया गया अब ये C.A.G. है नौ मेने का कारेकाल बचा है इन पर किस तरह का दबाव है कि अब वो हस्ताक्षर नहीं कर रहें नहीं रिपोर्ट्स पर जब से ये रिपोर्ट्स आई हैं हम ये जानना चाहते हैं प्रधान मंत्री जी ये किसके निर्देश पे C.A.G. का गला घोंटा जा रहा है या आपके निर्देश है या आपके छोटे भाई के निर्देश हैं जो ग्रह मंत्री हैं आजकल निर्देश किसके हैं किसका दबाव है कि फाइलों पर हस्ताक्षर नहीं हो रहे हमारा दूसरा सवाल है कि जो घोटालों को उजागर करते हैं उन C.A.G. अधिकारियों का तबादला क्यों किया गया इसका आप जहां आप कहते वहां साइन नहीं कर रहे थे क्या इसलिए कि उन्होंने आपको आई नहीं दिखाया क्या इसलिए कि आपके तथ्य आपकी सच्चाई आपकी हकीकत पूरे देश के सामने रख दी गई एक स्वायस्त संस्था पर यूँ इस तरह से बुल्डोजर चलाएंगे आप और देश चुपचाप देखता रहेगा विपक्ष चुपचाप देखता रहेगा ये हम बरदाश नहीं करेंगे इन में से कुछ अधिकारी तो सिर्फ कुछ महिनों के लिए थे C.A.G. में और उ प्रदाध. कुछ फ्रेंस, वे और निप पर अंसी पर्स करेंसे चुपच चुपच चाप्ट्स् चाप्टलीं के इन पूट्स अ के आ तो सीडूटी और विपक्र में से लिए वे लिए 55 पॉट्स इन 2015, ब्ट नमर वें तो 14 बपॉट्स इन 2020 some very startling brazen corruption came out in the CAG reports this year on the Bharat Mala project on the Dwarka Expressway project on the Ayushman Bharat project we remember 10 years ago when a particular gentleman called Vinod Rai used to leak draft reports to his friends in the media through his friends in the RSS Ram Leela Maidan would see activity primetime channels would show 24 by 7 what's what was happening in Ram Leela Maidan nothing total pin drop silence not even in the entertainment section of the newspapers you will or the television channels do you see any mention of CAG what has that resulted into that has resulted into more brazenness in the government why do I say that this has made the governments more brazen and more shameless because within days of these damning CAG reports the officers who are in charge of auditing these projects were transferred summarily transferred shamelessly transferred immediately transferred not only that a mail was sent in Mumbai by the CAG saying that all field work should stop here is the copy of that not only did they throttle the seemingly independent autonomous institution they do it shamelessly because they are not afraid of the media anymore after the death of the government of the civil society anymore the death of Gandhi topika the death of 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 that fear is gone therefore we come to you again with folded hands please let governments be afraid of the media because only then will democracy survive your questions please you I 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 I'll distribute the copy to you. So look at the denial. I'll give you a copy. Ask them. Ask the government. Let's see. in view of headquarters mail dated 29 26 9 2023 comprehensive detailed presentation on performance audits and state-specific compliance audits taken up in annual plan 2023-24 has been forwarded to headquarters as directed by them pending further clarity in this regard it is directed that all field audit work related to PAs and SCCAs and TAs may be paused with immediate effect till further orders copy भी मिल जाएगी आपको एक नहीं मैंने तो आपको पूरी लिस्ट दे रहा हूँ और कड़ी भी है कई सारी है भारतमाला परियोजना द्वारका एक्स्प्रेस वे आयुष्मान भारत योजना NHI Toll Collection, Ayodhya Vikaas Pariyojana, Gramine Vikaas Mantralay, HAL, Udhan Scheme, Railway, Khadi Gramodhyog, Swadesh Darshan Yojana, T-Board, मैंने आपको बारां का लिस्ट साथ में संग लगन कर रहा हूँ Are you claiming that transfers and postings of each and every auditor from the CAG had been done, if you can just tell the numbers of the transfers? I have given you these three major who were in charge, Mr. Arutav Sinha, Aturava Sinha, Dattaprasad Surikant Shirsat, Ashok Sinha, who pointed out to major anomalies, major corruption, major scam. पवंजी जिस अयोध्या दर्सन योजना का आपने जिकर क्या, उसी कंदर एक काती योजना, सोदेश दर्सन योजना, CAG ने अभी रिपोर्ट दी है, को उसमें जो है, पौन ने 19 करोन का अनुशित लाप ठेकेदारों को दिया गया है 12 ऐसे उधारन तो अभी आपके सामने है, जहां भरश्चाचार की तरफ स्पष्ट इशारा CAG ने किया, उस पर कोई कारवाई हो, हम सबको यही उमीद होती ही कि सरकारों को जब आप आइना दिखाते हो, तो सरकारें कुछ डर के मारे कोई कारवाई करती है, यहां उल्टा ह हुआ, जिनों ने आइना दिखाया, उन पर कारवाई हुई, पाउन सर, येस्टेड़े वी सौ प्राइम मिनिस्चर इनागरेटिं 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 रैपिड एक्स ट्रें, और इट इस बिन नाव नेम्ड अस नमो भारत एक्स्प्रेस, वाट यही आफ तो से अब प्रधान मंत्री के पद किये गरिमा होती है, कोई हो प्रधान मंत्री किसी पार्टी कोई गरिमा होनी चाहिए, नमो नाम रख दिया साब गाड़ी का, अब मुझे बताइए, कल को कोई भैंस टकरा गई, ट्रेन का आगे मूह तूट गया, क्या हेडलाइन बनेगी, मैं मैं नी बोलना भी नहीं चाहता हूं, क्या हेडलाइन बनाँगी आप बताइए, किसी ने छेड खेंच दी और ट्रेन रुग गई, क्या हेडलाइन बनेगी, क्यो नमो अमतलब आपको मालूम है, क्या बोलना चाह रहे हैं , हमें मालूम है हमें भी ये ग्यान है प्रधान मंतरी को हमसे ज़्यादा इस बात का ग्यान है कि इनके बाद जो सरकारें आएंगी इनको याद रखने की उनको कोई जुरत नहीं होगी क्योंकि उनने कोई ऐसा काम नहीं किया और तो खुद ही अपने नाम पे रख़ दिया अपने नाम पर पता नहीं क्या क्या करें लेकिन जब नाम रख रहे हैं आप अपना चलिए श्टेडियमड पर रख दिया आपने नरेंद्र-मोधी च्रीडियूं टीन प्तों नमो मत बोलो क्योंकि अपमान अधान मंत्री के पद का होता है कि खुदा ना खास्ता कभी भेंस न ठकराए नमो एक्स्प्रेस से लेकिन अगर हो गया तो सर उन्होंने बोला है हाँ सर रिपोर्ट पे वो साइन नहीं करेंगे तो अपनी वो घटनात्म कामों से दूर जा रहे है ऐसे नहीं लगता आपको यह तो आप उनसे पूछिए कि उन पर क्या दबाव है कि वो असायोग अंदोलन करने अपनी सरकार के खिलाफ उस सरकार के खि यह प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री थे तब उनके यह प्रिंसिपल सेक्रेटरी से उनके प्री अफसरों में माने जाते हैं उन पर इतना दबाव क्यों है साहबी दबाव क्योंकि वो आदिवासी हैं क्या कारण है कि आप उन पर इतना दबाव डाल देते हैं कि आज वो हस् हो गया सब और कोई हाँ एक से अभी हम तुरा स्टडी कर लें उस पर जवाब देंगे जरूब हाज जो इंडिया गटबंदन में जस तरह से अकलेश लगातार तंज कसरें आज फिर उनका बयान आया है कल कमलाद जी ने जस तरह से कहा था कि छोड़िये अकलेश वकलेश को त जा रहे हैं या फिर आप समाजबादी पार्टी को मद्यप्रदेश में जा रहा है और पास ही आते जाएंगे आने वाले महिनों में मोदी जी को उम्मीद है दूर हो जाएंगे तो गलत उम्मीद है गटबंधन इंडिया का 2024 के लोकसभा चुनाओं को लेकर है अब आप दे सब अपनी अपना भाग्या आजमाईश कर रहे हैं तो इसमें आप कोई विवाद मत ढूंडिये है नहीं कोई किसी को हम नहीं आपकी सुचना अब आप ज़्यादा मुझसे जानते मुझे आइडिया नहीं है क्योंकि मध्यप्रदेश का ना मैं प्रभारी हूं ना मुझे मध्यप्रदेश की टिक्टों के बारे में ज़्यादा ग्यान है तो उस पर मैं टिपणी नहीं करूंगा नाफ्ता मुवी रफ्राटा को भी प्रफ्राटोड़ी रभाटेश्ट राट एक्राटोडी प्रेच्टा क्यों।